पाँच फरवरी 2022 का दिन हमारे देश के लिए काफ़ी ज़्यादा ऐतिहासिक रहा फ्रेंड्स, क्योंकि इस दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हैदराबाद में दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची बैठी अवस्था में मूर्ति यानी कि statue Of Equality, जिसे कि हिंदी में हम समानता की मूर्ति भी कहते हैं, इसका उद्घाटन किया है। फ्रेंड्स, ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। फ्रेंड्स, वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, statue Of Equality का उद्घाटन 5 फरवरी 2022 को हैदराबाद में किसने किया? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने फ्रेंड्स 5 फरवरी 2022 को हैदराबाद में statue Of Equality का उद्घाटन किया है। फ्रेंड देखो, इस क्वेश्चन में ना मैं आपको पूरा डिटेल में समझाने वाला हूँ, ठीक है, और उसके बाद एमसीक्यू वाले क्वेश्चंस भी हैं, तो पूरा वीडियो फ्रेंड्स आप जरूर देखना, एक एक पॉइंट आपको क्लियर हो जाएगा इस वीडियो में statue Of Equality के बारे में। और फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन से रिलेटेड हम इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। वसुधैव कुटुंबकम, जिसका मतलब होता है दुनिया एक परिवार के उनके विचार को कायम रखते हुए हमारा देश भारत Ramanujacharya की एक हज़ारवीं जयंती को समानता के त्यौहार के रूप में मनाया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तेलंगाना के हैदराबाद में statue Of Equality का उद्घाटन किया है। Ramanujacharya की यह प्रतिमा उनके ज्ञान, वैराग्य और आदर्शों के प्रतीक हैं। इस स्टैचू के बारे में एक अहम फैक्ट है कि यह स्टैचू मेड इन चाइना है। इसे बनाने का सारा काम चीन में हुआ है और फिर इसे करीब 1600 टुकड़ों में भारत लाया गया। स्टैचू को बनाने के लिए इसका कॉन्ट्रैक्ट चीन की एरोसन कॉरपोरेशन कंपनी को दिया गया था। फ्रेंड्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे statue Of Equality के बारे में। अगर दुनिया भर की बैठी मुद्रा वाली प्रतिमाओं की, की से तुलना की जाए तो statue Of Equality दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा है, जिस इसकी ऊंचाई 216 फुट है। इसे पंच लोहा से बनाया गया है, जो कि सोना, चांदी, तांबा, पित्तल और जस्ता के संयोजन से बनाया गया है। ये आपने याद रखना है। Statue Of Equality का पूरा प्रोजेक्ट करीब 45 एकड़ में फैला है, जिसकी कुल लागत करीब 1000 करोड़ रुपए है। हालांकि यह प्रोजेक्ट डोनेशन के पैसों से पूरा हुआ है और इसके लिए ज़मीन माय होम ग्रुप के जुपैली रामेश्वर राव ने दान दी है। ये भी आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन, statue Of Equality की ऊंचाई कितनी है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए 216 फीट। 216 फीट ऊंचाई है फ्रेंड statue Of Equality की, ये आपने याद रखना है, एग्जाम में पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन, statue Of Equality किसकी मूर्ति है? सही आंसर है ऑप्शन बी Ramanujacharya की। Ramanujacharya की मूर्ति है statue Of Equality, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन, statue Of Equality कहाँ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन बी तेलंगाना के हैदराबाद में। तेलंगाना के हैदराबाद में फ्रेंड statue Of Equality स्थित है।
अगला क्वेश्चन, Ramanujacharya की statue Of Equality दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी बैठी हुई मूर्ति है, तो पहले तो पहली सबसे बड़ी मूर्ति कौन सी है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए बुद्धा स्टैचू, जो कि थाईलैंड में स्थित है। देखो फ्रेंड्स, मैंने आपको statue Of Equality के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी, ठीक है। अब फ्रेंड्स मैं आपको Ramanujacharya के बारे में बता देता हूँ जिनकी ये मूर्ति है statue Of Equality. वर्ष 1017 में तमिलनाडु के श्री पेरम्बदूर में जन्मे Ramanujacharya एक वैदिक दार्शनिक और समाज सुधारक थे। उनके जन्म के समय उनका नाम लक्ष्मण रखा गया था। उन्हें इलाया पेरुमल के नाम से भी जाना जाता था, जिसका अर्थ है दीप्तिमान। उन्होंने समानता और सामाजिक न्याय का समर्थन करते हुए पूरे भारत की यात्रा की। उन्होंने भक्ति आंदोलन को पुनर्जीवित किया और उनके उपदेशों ने अनेक भक्ति विचारधाराओं को प्रेरित किया। अगला क्वेश्चन, संत Ramanujacharya का संबंध किस धर्म से है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए सनातन धर्म से संबंध रखते हैं संत Ramanujacharya. अगला क्वेश्चन, संत Ramanujacharya का संबंध किस आंदोलन से है? सही आंसर है ऑप्शन बी भक्ति आंदोलन से संबंध रखते हैं संत Ramanujacharya. आखिरी क्वेश्चन, संत Ramanujacharya का जन्म कहाँ हुआ था? सही आंसर है ऑप्शन डी तमिलनाडु। भारत का जो तमिलनाडु राज्य है फ्रेंड्स, यहाँ पर संत Ramanujacharya का जन्म हुआ था। फ्रेंड्स मैंने आपको ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए संत Ramanujacharya से रिलेटेड और statue Of Equality से रिलेटेड। फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकते थे आपके एग्जाम के लिए वो मैंने आपको अपने इस वीडियो में करवाए। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। और फ्रेंड्स आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि हमारा ना अलग से चैनल लॉन्च हो चुका है करंट अफेयर का, जिसका नाम है Current Affairs by Ravi. इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पे डेली Current Affairs पढ़ाया जाता है बिल्कुल डिटेल में। Current affairs by Ravi YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.